तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं minecraft का smp. तो गाइस यार देखो, लाइन ओपन है smp में आने की, लेकिन डिस्कॉर्ड ज्वाइन करना पड़ेगा, वहीं पर आके बोलना पड़ेगा, क्योंकि आप लोग कमेंट में अगर बोलोगे कि आईपी एड्रेस दो तो मैं नहीं दूंगा, क्योंकि वहाँ पे हम लोग नहीं ले सकते। ऐसे तो कोई भी आ जाएगा और कुछ भी करके चला जाएगा, तो इसलिए डिस्कॉर्ड पे आना होगा आपको, फिर मुझे मैसेज करना होगा, उसके बाद में मैं आपको आईपी एड्रेस दूंगा और साथ ही साथ उसके बाद में आपको smp का एक्सेस मिलेगा। सिर्फ आईपी एड्रेस मिलने से आप smp में नहीं आ पाओगे, उसके लिए मैं एक्सेस दूंगा तभी आ पाओगे, ये तो आप भी जानते ही होंगे। तो चलिए बात अब करते हैं हमारे smp की। गाइस जैसे कि अभी जैक और मैं खेल रहा हूँ, तो अभी हम लोग माइनिंग करने के लिए आए थे एक केव में। गाइस अब वक्त है लावा ले जाने का, तो हमें लावा चाहिए था ताकि हम लोग ऑब्सिडियन बना पाए। तो लावा हमें कहाँ मिल सकता था, अभी तक नेदर वर्ल्ड में तो जा नहीं सकते जब तक पोर्टल नहीं बनेगा, तो इसीलिए केव में लावा मिल सकता है। तो जैक ने बोला था, जो कि मेरा टीममेट है, कि भाई केव में चलते हैं, मैंने देखा है लावा, तो वहाँ पे माइनिंग भी कर लेंगे और लावा भी ले आएंगे। तो अभी हम लोग लावा भी लेकर जाएंगे यहाँ से। फिलहाल अभी जो भी लेपिस लजूली या फिर रेड स्टोन डस्ट मुझे दिखाई दे रही है वो सारी मैं कट कर रहा हूँ। लेकिन यार मैं जिस भी केव में जाता हूँ इस वाले वर्ल्ड में, तो मुझे कहीं पर भी डायमंड क्यों दिखाई नहीं दे रहा यार, ये पता नहीं क्या चक्कर यार। नहीं तो जब मैंने अभी पहले वाला वर्ल्ड खेला था ना, हार्डकोर वर्ल्ड, उसमें अगर मैं किसी एक भी केव में उतर जाता था तो मुझे डायमंड दिखाई दे जाते थे। ये गजब का वर्ल्ड है यार, मतलब इसमें पता नहीं कितनी माइनिंग करनी पड़ेगी डायमंड के लिए। मतलब यार गाइस इतनी बड़ी केव है तो इसमें हमें कम से कम दो तीन तो डायमंड दिखने चाहिए थे ना, लेकिन दो तीन भी नहीं दिखे, नाम मात्र भी डायमंड नहीं मिला है अभी तक। वो बात है सोचने वाली। ये यहाँ पे देख लो, मैग्मा ब्लॉक जरूर मिल गया है यार। तो यहाँ पे लावा मिलने का चांस है क्या यार गाइस, एक बार देखते हैं, नीचे की साइड में लावा हो सकता है। एक मिनट, थोड़ा सा और नीचे तक माइनिंग कर लेते हैं, अगर लावा आ जाएगा तो अच्छी बात है, लेकिन लावा आया तो मैं खुद भी नहीं बच पाऊंगा। इधर की साइड से कट करते हैं, ऐसे तो लावा नहीं आने वाला यार गाइस। मैग्मा ब्लॉक ऊपर ही रह गया और नीचे मैंने जो सोचा लावा हो सकता है तो वो नहीं है। अभी इस केव में जैक भी मेरे साथ में आया हुआ है, मतलब कि मेरा टीममेट, वो भी साथ में ही है। फिलहाल आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि वो दूर है। तो दोस्तों मैं थोड़ा सा आगे बढ़ा। वैसे देखो मैं एक बात बताऊं, इस केव में जैक ने बोला है कि भाई मैंने लावा देखा तो था इस केव में, लेकिन फिलहाल अभी मुझे लावा मिला नहीं है यार। चलो घूम फिर के देखना पड़ेगा यार, तभी ही दिखेगा।
रेड स्टोन डस्ट मिल गई। और ये थोड़ी देर बाद में हमारे बैग में आ रही है ना, आप लोग देख रहे होंगे, मैं कट कर लेता हूँ, फिर उसके बाद ये बैग में थोड़ी देर बाद में आती है, तो वो इंटरनेट कनेक्शन प्रॉब्लम रहता है थोड़ा सा। और एक बात मैंने और देखी कि ये smp है ना फाइव जी नेट पे ओपन ही नहीं होता, ये भी एक चक्कर है यार, पता नहीं क्या क्या चक्कर रहते हैं यार। गाइस तो फाइनली मुझे आगे चलने के बाद में लावा मिल तो गया है, लेकिन मेरा अंदाज़ा ये कहता है कि यहाँ पे शायद एक ही बकेट फुल हो पाएगी लावा की, और मुझे ज़्यादा चाहिए यार, मतलब मुझे पोर्टल बनाना है, नेदर पोर्टल, तो उसके लिए तो ज़्यादा लावा चाहिए यार। चलो देखते हैं यहाँ पे कितना मिलेगा। हाँ तो गाइस जैसा कि मैं बता रहा था कि मतलब मैं अगर फोर जी नेट पर आ, ये smp ओपन करता हूँ तो ये ओपन हो जाता है। अगर इंटरनेट कनेक्शन कुछ ज़्यादा ही स्लो रहता है तो ये ओपन नहीं होता, वो एक अलग बात है। और अगर मैं फाइव जी वाईफाई पे या फिर फाइव जी इंटरनेट पे इसको ओपन करने की कोशिश करता हूँ तो भी ओपन नहीं होता, मतलब ये हाई स्पीड में भी ओपन नहीं होता यार, कमाल की बात है। वैसे फाइव जी इतना तो हाई स्पीड नहीं है, मुझे तो ऐसा ही लगता है। आपको क्या लगता है कमेंट में ज़रूर बताना। भाई साहब बहुत बड़ी केव है यार, लेकिन यहाँ पे बकेट तो एक ही फुल हुई है। और यहाँ पे मुझे आयरन के कुछ ब्लॉक दिखाई दे रहे गाइस, मैं इनको भी कट कर लेता हूँ। यहाँ से हो जाएगा। ओके ये हो गया, ये हो गया, एक और बाकी है। चलो भाई तो ये भी बैग में आ गया। अब मुझे जाना है नीचे, क्योंकि लावा तो यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। तो गाइस अब मुझे आगे जाने के बाद में एक और जगह मिली जहाँ पे मुझे काफ़ी सारा लावा मिल सकता था, तो मैं यहाँ पे बकेट फुल करने लगा। चलो भाई यहाँ पे तो ज़्यादा लावा मिल ही जाएगा। आप लोगों को याद है जो मैंने पिछला वाला वर्ल्ड खेला था ना, हार्डकोर वर्ल्ड, उसमें मतलब मेरे वर्ल्ड में एक जगह थी, वहाँ पे मुझे लावा मिला था, वहाँ से मैंने काफ़ी बकेट फुल की थी गाइस, और वहाँ पे लावा ख़त्म ही नहीं हुआ था। होटल वोटल तो मैंने उसी से बना लिया था यार। चलो भाई अभी और भी लावा है यहाँ पे, मुझे ऐसा लग रहा है काफ़ी बकेट फुल हो गई यार गाइस। एक और फुल होगी शायद, हाँ हो गई। मैं 25 मिनट ऑफ हो रहा हूँ, ओके कोई बात नहीं। जैक बोल रहा है कि 25 मिनट ऑफ जाएगा, टाइमिंग फिक्स रहती है बंदे की, 25 मिनट बाद में आ भी जाएगा मतलब। चलो तो भाई लावा अच्छा खासा मिल गया गाइस, और थोड़ी बहुत माइनिंग भी हो गई इसके साथ साथ, लेकिन डायमंड नहीं मिला है। डायमंड का मत सोचो कि डायमंड लेकर जा रहे हो, नहीं, एक भी नहीं मिला। तो लो भाई अब मैं अपने वर्ल्ड में आ चुका हूँ। जैसा कि आप लोगों को पता ही था कि हम दोनों ने, मतलब जैक और मैंने एक फूड फार्म बनाया था, वो रहा उधर की साइड में, काफ़ी बड़ा बनाया था हमने वो। और फिर उसके बाद में जो जैक ने शुगर केन फार्म बना रखा था वो काफ़ी ज़्यादा छोटा था, तो मैंने उसको भी तोड़ दिया था और मैंने कुछ ये बड़ा बना के तैयार किया है। अब इसमें हमें शुगर केन ज़्यादा मिलेगी, हालांकि ये ऑटोमेटिक नहीं है, इसमें तो हमें खुद को ही कट करना पड़ेगा। लेकिन अभी फ़िलहाल मैं ऑटोमेटिक बना नहीं रहा हूँ यार गाइस, क्योंकि ऑटोमेटिक बन नहीं सकता है, अपने पास में सारा सामान नहीं है अभी तक। तो इसमें मैं शुगर कैन लगा देता हूँ।
वैसे इससे भी काम तो चल सकता है यार, ये मैंने काफ़ी बड़ा बनाया है। अब इसमें बाकी बचा कुचा काम है ना वो जैक कर देगा, क्योंकि जैक ये बोलता है कि ये जो बीच में पानी डाल रखा है ना इस पे चलने के लिए जगह होनी चाहिए, तो वो बीच में कुछ लगाएगा। चलो उसको लगा लेने देंगे। इधर की साइड में देख लो आप, बेरी का एक जंगल बना दिया है मैंने छोटा सा। यार ये शुगर केन जो मेरे बैग में है गाइस, ये पूरी की पूरी इस फार्म में लग जाएगी या कम पड़ेगी? शायद मुझे लग रहा है कि कम पड़ेगी यार, फार्म काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। तो दोस्तों काफ़ी देर तक मैं ऑन रहा और मुझे शुगर केन को मतलब ग्रो करना था, तो वो ग्रो हो चुकी है। और ये ग्रो होती जब मैं ऑनलाइन रहता, तो इसलिए ऑनलाइन बैठा रहा मैं। और अब इनको कट कर लेते हैं गाइस। यार मैं सोच रहा हूँ, देखो विलेजर तो हम लोग ले आए, अब उनके लिए वर्क स्टेशन तो बनाने पड़ेंगे ना गाइस, अलग-अलग तरह के, तो वही मैं बनाने की सोच रहा हूँ गाइस, इसीलिए मैं ये शुगर कैन कट कर रहा हूँ। और ये देखो जैक अभी आया था ऑनलाइन, 25 मिनट बोला था ना उसने, तो वो आया और उसने ये देखो लकड़ी की ये लगा दी है बीच बीच में, ताकि हम इस पर चल पाए। अब मतलब शुगर केन भी लगी रहेगी और हम लोग यहाँ पे चल भी सकते हैं। चलो तो भाई मैंने शुगर केन कट तो की है गाइस, लेकिन पूरी कट नहीं की, क्योंकि ज़्यादा शुगर केन की अभी मुझे ज़रूरत नहीं है। यह रहा अपना विलेजर का घर और मैं आप लोगों को विलेजर दिखा देता हूँ। ये क्या चल रहा है? ओके ये जैक है। मैं सोच रहा था कि ज़ॉम्बी यार मतलब क्या कर रहा है। जैक को मैं दूर से देखता हूँ तो ऐसा लगता है जैसे कि ज़ॉम्बी आ गया है यार। तो गाइस मैं एक बात सोच रहा हूँ यार, मैं इधर की साइड में आया था विलेजर के घर की तरफ, तो मेरे दिमाग में एक बात आ रही है कि बाद में लाइब्रेरियन विलेजर के लिए एक अलग घर अगर मैं बनाऊं तो इधर की साइड में बन सकता है कि यार, लेकिन ज़्यादा ही दूर हो जाएगा यार। इधर, इधर का वो देखो आप लोग, ये मैदान पूरा समतल करना पड़ेगा यार, सही करना पड़ेगा। अगर एक घर रखेंगे तो थोड़ी सी दिक्कत होएगी यार, क्योंकि उनसे हम लोग इंचेंटमेंट बुक निकालेंगे ना तो उसमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आएगी। minecraft खेलते टाइम यार ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं रहती गाइस, बस थोड़ा सा दिमाग ज़रूर लगाना पड़ता है हर बात में। और गाइस अभी तो अपना ये पॉकेट एडिशन चल रहा है smp, लेकिन आने वाले टाइम में मैं मोबाइल में ही जावा एडिशन smp बनाने की सोच रहा हूँ। आ, उसके लिए बातचीत भी कर ली है मैंने अपने एक दोस्त से, तो वो बनवा देगा जावा एडिशन, वो भी मोबाइल में खेल पाएंगे हम लोग। तो जल्दी ही वैसा smp बनाएंगे। इस smp को या तो हम लोग ख़त्म कर लेंगे पूरा, या फिर इसको बीच में बंद कर देंगे, देख लेंगे, वो बात तो अलग है। लेकिन जावा एडिशन हम लोग खेल सकते हैं, ये बात मुझे पता चली है मोबाइल में। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे काफ़ी दूर दूर तक पानी ही पानी था, लेकिन देख लो अपना जो प्लेटफार्म है वो यहाँ तक आ गया। इधर की साइड में आके मैं कोई भी कचरा रहता है ना वो फेंक देता हूँ गाइस। ओके, ये मतलब एक तरह से समंदर है ना, इसमें कचरा ही कचरा फेंकने का भी काम है मेरा। चलो अब घर के अंदर चलते हैं गाइस, और कुछ वर्क स्टेशन बनाने की मैं सोच रहा हूँ, बट दिमाग काम नहीं कर रहा कि यार कौन सा वर्क स्टेशन बनाया जाए।
यहाँ पे मैं रेसिपी बुक में देख रहा हूँ गाइस कि जैसे कि लेदर चाहिए यार मुझे, लेदर से वो बनेगा ना लाइब्रेरियन विलेजर का वर्क स्टेशन, ये तो आप लोगों को भी पता ही है। ब्लास्ट फर्नेस बनाऊंगा तो उससे भी एक विलेजर बनता है, वो भी देख रहा हूँ मैं, लेकिन समझ में नहीं आ रहा मुझे यार। मैं हर बार जब भी वर्ल्ड खेलता हूँ मैं सब कुछ बना लेता हूँ, ये तो बात है, लेकिन फिर मैं भूल जाता हूँ यार। एक मिनट, ब्लास्ट फर्नेस बनेगा कुछ इस तरह से। चलो भाई ये बात तो मैं समझ गया। कुल्ड्रॉन ऐसे बनेगा, बैरल ऐसे बनेगा, आयरन नगेट कोल। यार कौन से कौन से ये जो होते हैं इनसे विलेजर बनते हैं, रहते तो यही है वैसे यार। वर्क स्टेशन एक ये भी बनाना है मुझे, ये तो बन जाएगा, इसमें तो ज़्यादा आयरन भी नहीं लगेगा। ये स्मोकर है, स्मोकर भी बनाऊंगी यार गाइस, क्या बोलते हो कमेंट में बताना मुझे, स्मोकर से कौन सा विलेजर बनता है और बनता भी है या नहीं बनता है। मैंने चेक नहीं किया यार गाइस आज तक, समझ में नहीं आ रहा गाइस क्या किया जाए। तो गाइस यहाँ पे मैं एक काम कर लेता हूँ, पहले हम लोग है ना स्मोकर बना लेते हैं। तो स्मोकर कैसे बनेगा अभी मैं देख लेता हूँ। यहाँ पे एक फर्नेस बनाया, फर्नेस बना के ये बन गया स्मोकर। ओके, लेकिन ब्लास्ट फर्नेस भी कुछ इसी तरह से बनता है, देख देखते हैं एक मिनट। ब्लास्ट फर्नेस कहाँ है यार? यार ये बात समझ में नहीं आ रही, मैंने बनाया तो था ब्लास्ट फर्नेस। ओके ये रहा गाइस। तो इसके लिए हमें स्मूथ स्टोन चाहिए, एक फर्नेस चाहिए और आयरन चाहिए गाइस। तो ये सारी चीज़ें अगर अपने पास में हो तो सब कुछ बन सकता है बिना कोई दिक्कत के। और ये सब कुछ अपने पास में होगा भी शायद, मुझे ऐसा लग रहा है यार, क्योंकि इतनी आयरन मैं लेकर आ चुका हूँ। तो ब्लास्ट फर्नेस बनने में कोई दिक्कत तो नहीं होगी अगर जेक आयरन छोड़ा होगा तो। एक मिनट में चेक करता हूँ गाइस, वो तीन ही डायमंड अभी भी रखे हुए हैं, बताओ। मतलब डायमंड तो बिल्कुल बढ़ते ही नहीं है गाइस अपने पास में। चलो कोई बात नहीं, मैं पहले एक काम कर लेता हूँ गाइस, मैं विलेजर के लिए बेड बना लेता हूँ, ठीक है। बेड भी ज़रूरी है। और ये ब्लैक वाली वुल थी तो ये वैसे भी कोई काम की नहीं थी यार, ब्लैक वाली वुल मैं अपने बॉक्स में नहीं रखता हूँ, तो इससे अच्छा है कि मैं उसके बेड ही बना लूँ, कहीं तो काम मिले उसको। इसके लिए हमें स्टोन चाहिए और आयरन चाहिए। तो दोस्तों अभी मैंने ये सोचा कि यार अपने पास में है ना, मतलब फ्लेचिंग टेबल तो बन सकती है, उसका तो सामान है अपने पास में। अब देखो दो बेड बनाए तो इसीलिए दो वर्क स्टेशन तो बनाने ज़रूरी थे। तो लो भाई मैंने फ्लेचिंग टेबल ही बना ली, बाकी और कुछ तो अभी बन नहीं सकता है, उसके लिए तैयारी करनी पड़ेगी। तो अब दबा दिया बटन मैंने और मैं जा रहा हूँ विलेजर के घर में, तो आपको दिखा भी देता हूँ। अब अपने विलेजर थोड़े से ज़्यादा हो गए हैं, इनको मैंने खाना वाना खिलाया ना तो इसलिए ये बढ़ गए हैं।
अभी तो ये बाहर घूम रहे हैं यार गाइस, क्योंकि देखो यहाँ पे है ना आयरन का डोर नहीं लगाया है जैक ने। मैंने बोला था उसको कि आयरन का डोर लगाओ ताकि ये बाहर नहीं आए, लेकिन उसने बोला कि घंटी बजा देंगे ना तो सभी अंदर चले जाएंगे। इतने सारे बेड लगा दिए गाइस, देख लो आप लोग, लेकिन वर्क स्टेशन अभी तक कम है। और मैं तो और बेड बना के लेकर आ गया यार। अच्छा मैंने तीन बना लिए यार वर्क स्टेशन, चलो सही है। अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि भाई कितने बेड लगाओगे, इतने सारे तो आपने लगा दिए, तो मैं बताऊँ आप सभी को मैं टोटल बाईस बेड लगाऊंगा गाइस। जैसे हमने हार्डकोर वर्ल्ड में बाईस बेड लगाए थे, वैसे ही यहाँ पर भी उतने ही बेड लगेंगे। यार विलेजर की कमी नहीं रहनी चाहिए अपने पास में, ताकि ट्रेडिंग हम लोग अच्छी खासी कर पाए। इधर की साइड में ये क्या बनाया है, जैक ने बनाया है गाइस ये, लेकिन ये क्या तामझाम है यार। ओके चलो यहाँ पे बेड लगा देता हूँ मैं। चलो भाई तो यहाँ पे बेड लगा दिए और अब बाईस बेड हो चुके हैं। बेड की गिनती पूरी कर ली है मैंने। अब बस वर्क स्टेशन बना बना के लगाना है हमें, और लगभग बाईस ही लाइबेरियन विलेजर के वर्क स्टेशन बनेंगे, वो अलग रहेंगे गाइस। यहाँ पे देख लो, मैं जो लावा लेकर आया था केव से वो ये रहा। तो इस लावा को ले चलते हैं गाइस और अब बनाते हैं ऑब्सिडियन। चलो सारा लावा ले लिया। एक तो ये बकेट बनाई ना, तो इतना जो आयरन था ना अपने पास में वो इसमें भी ख़त्म हो गया गाइस। ये क्या हो रहा है यहाँ पे? जैक पता नहीं मुझे कुछ दे रहा था गाइस, लेकिन मैं अभी दूसरा काम कर रहा हूँ इसीलिए मैंने नहीं लिया। तो यहाँ पे हम लोग ऑब्सिडियन बना लेंगे, सही है ना। तो यहाँ पे लावा डाल देता हूँ गाइस मैं। ये लो गाइस, बीच में अगर शॉर्ट कटता है तो समझ जाना कि वो जैक बीच में आके कुछ ना कुछ करने लग जाता है, मतलब बातचीत, तो इसीलिए बीच का शॉर्ट कट कर देता हूँ मैं। चलो भाई इधर की लाइन में तो लावा डाल दिया है, बारिश भी शुरू हो चुकी है। अब इधर भी डाल देता हूँ लावा। तो ये लो, ये डाल दिया लावा और ये डाल दिया। अब ख़त्म हो चुका है लावा भाई, लेकिन इस लावा से इतना ऑब्सिडियन बन जाएगा कि अपना नेदर पोर्टल बन सकता है। तो मैं पानी ले आता हूँ पहले इधर की साइड में जाकर। अटक गया था गाइस गेम, ये मतलब अटकता ही है, मैं क्या बताऊँ यार इसके बारे में। चलो भाई एक ही बकेट काफ़ी है वैसे तो। तो जैक अपना काम कर रहा है फार्म का और मैं अपना काम कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल। अब अपने पास में जो तीन डायमंड है उससे हम लोग एक डायमंड की पिकेक्स बना लेंगे गाइस, क्योंकि ऑब्सिडियन कट भी तो करना है हमें।
तो यहाँ पे डाल देते हैं पानी। ये उठा लिया मैंने वापस और यहाँ पे फिर से डाल दिया। ये बन गया गाइस अपना ऑब्सिडियन। अब इसको जब चाहे तब हम लोग कट कर सकते हैं। तो गाइस देखो अब ऑब्सिडियन का तो जुगाड़ हो चुका है अपने पास में। काफ़ी भाई लोग पूछते हैं कि यार ऑब्सिडियन कहाँ से आया, कई बार पूछा गया है मुझसे, मतलब जब मैं पहले वर्ल्ड जो खेला उसमें तो मैं ऐसे बना लेता हूँ। और मैं एक बात बताऊँ, जेक ये बोल रहा है कि उसको नेदर वर्ल्ड का कोई मतलब ज्ञान नहीं है, उसको कोई जानकारी नहीं है, तो सारा सब कुछ मुझे ही देखना पड़ेगा। फिलहाल यहाँ पे इतने विलेजर हो चुके हैं कि गोलेम स्पॉन होना शुरू हो चुका है। तो अब थोड़ी सी आयरन अपने पास में बढ़ जाएगी। हम इस तरह से गोलेम को किल करेंगे और आयरन हमें मिलती जाएगी। ये गोलेम को ऐसे मैंने ही गिराया था गाइस, बड़ी मुश्किल से, ताकि मैं उसको किल कर पाऊँ। ये बात मैंने जैक को भी बोल दी है कि अब जितने भी गोलेम स्पॉन होते हैं उन्हें किल करते रहो ताकि अपने पास में थोड़ी सी आयरन हो जाए। तो जैक ने बोला कि हम लोग आयरन फार्म बना लेते हैं, तो मैंने उसको बता दिया कि अभी नहीं बनेगा आयरन फार्म, थोड़ा सा लेट बनाएंगे। तो वो भी बनाने वाले हैं, वैसे ज़्यादा देर तो नहीं है, लेकिन गाइस इस टाइम पे नहीं बनेगा वो। तो हमारी तैयारी ऐसे ही चलती रहेगी गाइस। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। अगर आपने अभी तक हमारा फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए बाय।